Everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी class 11th english का first chapter the portrait of a lady. तो all the class 11 students, welcome to my channel. मैं अपने चैनल पे class 11 ह्यूमैनिटीज़ के सभी सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ, प्लस english, फिजिकल एजुकेशन। तो अगर आपको english के अलावा बाकी सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं and you are in class 11, तो एक बार जाके मेरे चैनल को चेक कर सकते हो। और साथ ही के साथ में अगर आपको class 11th english का फुल syllabus पढ़ना है, चाहे वो सभी के सभी चैप्टर्स हो, ग्रामर पोर्शन हो, राइटिंग पोर्शन हो या रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, तो उसके लिए आप सिंपली जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर सकते हो। सेपरेट प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट कर दी है, आपका फुल syllabus इंटायर फाइनल्स तक का मेरे चैनल पे क्रिएटेड है। आप जाके वीडियोस से जो है हर एक कॉन्सेप्ट को समझ सकते हो, ठीक है। और स्पेशली अगर बात रही हमारे लिटरेचर के चैप्टर्स की, तो ये मैं आपको गारंटी कर रही हूँ कि अगर आपने एक बार मेरी वीडियो से चैप्टर को सुन लिया है तो चैप्टर आपके दिमाग में बस जाएगा और english में तो आपके 100 में से 100 पक्के हैं, मेरी गारंटी है। कंडीशन, आप इन वीडियोस को बस ध्यान से सुन लीजिए एक दो बारी, चैप्टर समझ भी आ जाएगा, आंसर फॉर्मेशन भी आ जाएगा and everything will be crystal clear, ठीक है। तो अगर आपको बाकी चैप्टर्स पढ़ने हैं या बाकी जो है सब्जेक्ट्स को चेक करना है तो उसके लिए जाके चैनल को देख लेना। notes चाहिए अगर आपको हर एक चैप्टर की समरी, एनसीईआरटी बैक क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ बेस क्वेश्चंस मैं आपको प्रैक्टिस कराऊंगी। वो बेस क्वेश्चन ऐसे होंगे कि एग्जाम में फिर कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप उनमें से आंसर कर पाओगे। तो उन सभी के लिए जो है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर सकते हो, मेरे चैनल भी चेक कर सकते हो। और जो notes मैं आपको बता रही हूँ, हैंड रिटन notes और टाइप notes, उसके लिए मेरी Instagram ID link गिवन है, आपको यहाँ पे भी दिख जाएगा Instagram ID link. वहाँ पे 11th english, history, political, geography, physical education सभी के notes गिवन है, you can go and check it. तो विद दिस अब बाकी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं अपना पहला chapter the portrait of a lady. The portrait of a lady के राइटर कौन है जल्दी से बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में, और मैं बताती हूँ आपको इस चैप्टर का डिटेल एक्सप्लेनेशन। तो भाई ये राइटर वैसे हैं हमारे खुशवंत सिंह जी, आप फिर भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैंने आपको बता दिया है। और ये जो उनकी स्टोरी है जो उन्होंने ये लिखी है उसमें इन्होंने हमें बहुत ब्यूटीफुली समझाया है, पोर्ट्रेट दिखाई है लेडी की एक ही। कौन है वो लेडी? वो उनकी ग्रैंड मदर है, वो उनकी दादी माँ है। उन्होंने उनके बारे में हमें बहुत ब्यूटीफुली डिस्क्राइब करा है कि कैसा रिश्ता था उनका अपनी ग्रैंड मदर से, कितना प्यार था उनके बीच में, और बचपन से वो अपनी ग्रैंड मदर के साथ बहुत समय स्पेंड करती थी। और इस चैप्टर के थ्रू हमें एक रियलिटी पता चलेगी कि जैसे जैसे हम छोटे बच्चे होते हैं जब हम, तो तब हम अपने ग्रैंड पेरेंट्स से बहुत ही ज़्यादा क्लोज होते हैं, हम उनको बहुत सारा टाइम स्पेंड करते हैं उनके साथ, वो हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं। बट जैसे जैसे हम बड़े होते रहते हैं ना, हम बच्चे बड़े होते रहते हैं, टीनेजर्स बने, देन और we are going to colleges, और फिर हमारा स्कूल पर प्रेशर हमारे पे बहुत इंक्रीज हो जाता है स्टडीज़ का, तो कहीं ना कहीं हम अपने ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर से बहुत दूर हो जाते हैं और हम लोगों को ये चीज़ रियलाइज़ नहीं होती है। बट येस, आप उनको सोचो that how would they feel कि जिन बच्चों को उन्होंने बचपन से पाला उन्हें बड़े होके कैसा फील होता होगा, ठीक है। तो ऐसी सी कुछ चीज़ भी हमें इसमें शो करी गई है।
सिंपल और बहुत ही ब्यूटीफुल चैप्टर है ये। तो मैं आपको एक बार hindi में पूरा चैप्टर समझा देती हूँ, फिर इसका लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तुम्हें हर एक वर्ड आता होगा चैप्टर का मेरे समझाने से पहले, बस एक बार hindi एक्सप्लेनेशन सुन लो। तो क्या होता है, खुशवंत सिंह जी जो हैं अपनी ग्रैंड मदर के साथ ना गाँव में रहते हैं, ठीक है। इनको ऐसा लगता है कि इनकी ग्रैंड मदर ना हमेशा से ही बूढ़ी है, क्योंकि हम छोटे होते हैं ना तो हमें भी ऐसे ही लगता है कि अरे हमारी दादी नानी तो ना बूढ़ी ही है, क्योंकि हमने वो बूढ़ा ही देखा होता है उन्हें। हम इमेजिन भी नहीं कर पाते कि वो कभी हमारी तरह छोटे बच्चे होंगे या वो कभी जवान होंगे। हमें बड़ा अजीब सा लगता है सोच के, हमें अपनी दादी और नानी वैसी ही दिखती हैं जैसे अभी वो है। तो खुशवंत सिंह को भी ऐसे ही लगता था कि उनकी जो दादी है वो हमेशा से ही बूढ़ी है, ठीक है। और गाँव में वो एक साथ रहा करते थे। खुशवंत सिंह के जो मम्मी पापा थे वो सिटी चले गए थे, शहर चले गए थे, शिफ्ट हो गए थे वहाँ पे, क्योंकि उन्हें अपना कुछ बिजनेस सेटल करना होगा व्हाटएवर, वो वहाँ शिफ्ट हो गए थे सेटल होने के लिए। और तभी जो है दादी माँ और खुशवंत सिंह अकेले गाँव में रहते थे। अब गाँव में खुशवंत सिंह की हर ज़रूरत का ख्याल दादी रखती थी, सुबह उठाना, रेडी करना स्कूल के लिए, लंच पैक करना, खाना खिलाना और स्कूल जाना। इवन जो है स्कूल तक छोड़ के भी दादी माँ आती थी गाँव में खुशवंत सिंह को। और एक स्पेशलिटी और थी इनके गाँव में कि जो दादी माँ है ना, मंदिर के पास में, मंदिर में ही स्कूल था एक्चुअली खुशवंत सिंह जी का, तो दादी माँ और खुशवंत सिंह इकट्ठे स्कूल जाते थे। खुशवंत इतनी देर अपनी पढ़ाई करते थे, मंदिर में ही जो प्रीस्ट होते थे, पंडित होते थे, पढ़ाते थे, और दादी माँ अंदर बैठ के जो है स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी। तो मतलब दोनों इकट्ठे स्कूल जा रहे थे, दादी माँ अंदर मंदिर में, बच्चे बाहर बैठ के बरामदे में मंदिर की पढ़ाई कर रहे होते थे। तो एक स्पेशल बहुत ट्वेंटी फोर सेवन का बॉन्ड था खुशवंत सिंह और ग्रैंड माँ के बीच में। अब क्या हो जाता है, जब उनके मम्मी पापा खुशवंत सिंह के सेटल हो जाते हैं ना सिटी में, शहर में बढ़िया अपना सेटलमेंट हो गया, तो वो उन दोनों को भी सिटी में बुला लेते हैं। अब सिटी में जाते ही खुशवंत सिंह और दादी माँ एक ही कमरे में रहते हैं, बट धीरे धीरे उनके बॉन्ड में दूरी आने लगती है। क्यों? क्योंकि अब खुशवंत सिंह का एडमिशन करा देते हैं english स्कूल में, फिर वो बस में स्कूल जाते हैं और दादी माँ उन्हें स्कूल छोड़ने नहीं जा पाती। तो धीरे धीरे उनके बॉन्ड में वो कहते हैं थोड़ी थोड़ी हमारी दूरी बढ़ने लग जाती है, मैं कम मिल पाता हूँ दादी माँ से, मेरी अपनी पढ़ाई इतनी है, तो ऐसा कुछ होना स्टार्ट हो जाता है। फिर क्या होता है, जब वो बड़े हो जाते हैं और वो यूनिवर्सिटी में आ जाते हैं खुशवंत सिंह, तो उनका रूम अलग हो जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आएँगे आपको कि एक लिंक था दोनों के बीच में शहर में कि दोनों का सेम रूम था, ठीक है, तो मिलते तो होंगे, देखते तो एक दूसरे को, एक सेम रूम में थे तो। बट जब खुशवंत सिंह यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो उनका रूम भी अलग हो जाता है और उसके बाद से दादी माँ और वो और कम मिलते हैं। अब फाइनली क्या होता है, खुशवंत सिंह डिसाइड करते हैं कि वो अब्रॉड पढ़ने जाएँगे, पाँच साल के लिए विदेश जाएँगे पढ़ने। तो वो समय उन्हें बहुत डर लगता है कि अगर मैं पाँच साल के लिए जा रहा हूँ, अब दादी माँ और ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी थी, वो इतने बड़े हो चुके थे अब, तो उन्हें डर लगता है कि क्या मैं वापस जब आऊँगा विदेश से अपनी पढ़ाई पूरी करके, क्या दादी माँ से दोबारा मिल भी पाऊँगा या नहीं, ऐसा ना हो कि मैं वहाँ हूँ और वो चल बसे। तो ये कहानी है इस चैप्टर की। तो अभी मैं आपको आगे नहीं बता रही हूँ कि जब वो विदेश से आते हैं तो क्या होता है, वो सब आप चैप्टर पढ़ते हुए पता चलेगा। I hope आपका इंटरेस्ट बहुत जाग गया होगा इस चैप्टर में और समझ में भी आ गया होगा क्या होने वाला है। तो अब शुरू करते हैं हम इस चैप्टर का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो अभी आपको कुछ न्यू नहीं लगेगा, आपको पता होगा कि अच्छा क्या होने वाला है। तो first of all grandparents of author, ठीक है, मैंने प्रॉपर नोट्स क्रिएट कर रखे, समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले ऑथर हमें बताते हैं कि मेरी ग्रैंड मदर जो है सभी की ग्रैंड मदर की तरह बिल्कुल ओल्ड है, ठीक है, बिल्कुल बूढ़ी सी है, जैसे सबके दादा दादी होते हैं ना बूढ़े, मेरी भी बिल्कुल बूढ़ी है, ओल्ड है, रिंकल्ड है, उनका फेस पूरा झुर्रियों से भरा हुआ है।
और मुझे ऐसा लगता है कि वो बीसियों सालों से, मैं उन्हें बीस सालों से जानता हूँ और तब से वो ऐसी की ऐसी ही है, ओल्ड है और रिंकल्ड है। और उनको खुशवंत सिंह को ना वो लोग बताते हैं कि तुम्हारी दादी माँ ना जब जवान थी वो बहुत ही सुंदर हुआ करती थी, तो वो कहते हैं ये थॉट मुझे बहुत रिवोल्टिंग लगती है, मतलब मेरे को तो यकीन ही नहीं होता कि मेरी दादी माँ कभी यंग और प्रिटी भी होंगी। लोग कहते हैं अरे उनकी शादी हुई थी और वो समय बहुत सुंदर थी, तो कहते हैं मुझे तो यकीन ही नहीं होता कि इनकी शादी हुई है, she was so beautiful young pretty. नहीं, मुझे तो ऐसी अपनी क्यूट सी दादी माँ दिखाई देती है जो बूढ़ी हैं, ठीक है। फिर वो अपने ग्रैंड फादर के बारे में बताते हैं। ग्रैंड फादर के बारे में उन्होंने कैसे एक्सप्लेन करा, वो कहते हैं कि हमारा जो रूम है ना, मतलब कि पूरा जो हमारा घर है, वहाँ पे जो है एक मैंटल पीस है। मैंटल पीस क्या होता है, एग्जाम में आ सकता है, जैसे ये फायर प्लेस टाइप की जगह होती है ना सजावट करने की, उसके ऊपर उन्होंने जो है मेंटल पीस के ऊपर एक फोटोग्राफ लगी हुई है, ठीक है, फ्रेम्ड हुई हुई, उसमें उनकी ग्रैंडफादर की फ़ोटो है, दादाजी की। दादाजी कैसे हैं उनके, दादाजी उनके सिख हैं, सरदार है, तो उन्होंने टर्बन पहन रखी है, उनकी वाइट बियर्ड है, और इवन फोटोग्राफ के अंदर जो दादाजी हैं वो भी बहुत ज़्यादा बूढ़े हैं। तो वो कहते हैं मेरी दादी भी बूढ़ी हैं और जो फोटो में मेरे दादाजी हैं वो भी बहुत ज़्यादा बूढ़े हैं, उन्होंने लूज फिटेड क्लोथ पहन रखे, टर्बन है उनकी, और उनको देख के भी मुझे ऐसा लगता है कि ये कभी भी जो है ऐसा नहीं लगता है कि हाँ ये जवान होंगे, नहीं, मेरे को इनको देख के भी ऐसा ही लगता है कि हाँ इनके lots of lots of grandchildren ही होंगे। तो उनकी बचपन से ये थिंकिंग है दैट मेरे दादा दादी दोनों ही बूढ़े, ठीक है। तो ये उन्होंने हमें स्टार्टिंग में एक्सप्लेन करा है, ठीक है। तो उन्हें काफ़ी अजीब लगता था जब गा-, दादी माँ के लिए जो है वो सोचते थे कि वो प्रिटी थी। अब दादी माँ ना कभी-कभी उन्हें बताती हैं कि मैं ना बचपन में ऐसे गेम्स खेला करती थी, जैसे हम अपने नाना नानी दादा दादी से पूछते हैं कि आप बचपन में कैसे रहा करते थे, तो उनको जब वो बताती है कि मैं ऐसे गेम खेलती थी, सपोज करो उन्होंने बताया होगा छुपन छुपाई खेलती थी सो एंड सो, तो वो कहते हैं मुझे यकीन ही नहीं होता था, मुझे ऐसा लगता था कि ये मुझे झूठ मूठ की कहानियाँ सुना रही है, ऐसी कुछ कहानियाँ सुना रही है कि हाँ ये ऐसे बचपन में गेम्स खेला करती थी। प्लस अब वो देते हैं हमारे को अपनी ग्रैंड मदर का फुल ऑन डिस्क्रिप्शन। इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा बहुत बिल्कुल कि अपीयरेंस ऑफ ग्रैंड मदर बताओ, तो वो जैसी अपनी अपीयरेंस बताते हैं ग्रैंड मदर की, वो मैंने प्रॉपर यहाँ नोट्स में लिख दिया, आप देखो। अब वो फाइनली क्या बताते हैं कि उनकी ग्रैंड मदर ओल्ड है, बहुत ज़्यादा शॉर्ट हाइट की हैं, फैट है यानी कि काफ़ी गोलू मोलू सी क्यूट सी हैं, और स्लाइटली बेंट है यानी कि वो थोड़ा सा झुक के चलती हैं, ठीक है। रिंकल्ड फेस है उनका बिल्कुल भी, और वो कहते हैं कि बीस साल से वो बिल्कुल बिल्कुल सेम लग रही है, जैसे जब वो गांव में थे, शहर में गए, अब यूनिवर्सिटी वाले हो चुके हैं, बीस साल हो चुके हैं ना, बीस साल के वो गए होंगे, कह रहे तब से लेके अब तक मुझे बिल्कुल सेम टू सेम लगती है मेरी ग्रैंड मदर। वो सीधी नहीं चल पाती है, थोड़ा सा झुक के चलती हैं। हमेशा वो कहते हैं वो पूरे घर के अंदर घूमती रहती हैं, वाइट कलर के अपने कपड़ों में, यानी कि वाइट साड़ी पहनती हैं वो, उनके सिल्वर कलर के जो बाल हैं यानी कि बाल वाइट हो गए होंगे, उन्होंने डाई नहीं कर रखे हैं, वो स्कैटर्ड हो रखे होते हैं अराउंड, और वो हाथ में एक, एक हाथ उनका होता है कमर पे अपनी, और एक हाथ में वो अपनी रोजरी जो माला होती है ना, अ, चैंट करने के लिए, वो पकड़ के पूरे घर में काम करती रहती थी। और हर समय उनकी जो लिप्स थे वो उसमें जो है भगवान का नाम लेती रहती थी, वो दादी जो है हर समय चैंटिंग करती रहती थी। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, दादी माँ कैसी थी, ओल्ड थी, शॉर्ट थी, गोलू मोलू सी थी, ठीक है, और उनका रिंकल्ड फेस था, साथ ही के साथ में वो थोड़ा सा झुककर चलती थी, एक हाथ उनका कमर पे रहता था और हमेशा एक हाथ में रोजरी रहती थी, और पूरे घर के काम वो ऐसे ही घूमते घूमते करती रहती थी। ओके, तो ये है हमारी दादी माँ का डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो विद दिस अब आगे चलते हैं।
अब हमें बताया गया है ग्रैंड मदर एंड हमारे जो ऑथर है उनकी फ्रेंडशिप। देखो बचपन में उनकी फ्रेंडशिप बहुत ही अच्छी थी। ऑथर के जो पेरेंट्स हैं वो कहाँ चले जाते हैं सिटी में सेटल होने के लिए, तो ग्रैंड माँ और वो विलेज में एक साथ रहते हैं। अब ग्रैंड माँ विलेज में ऑथर की हर नीड्स को जो है ध्यान में रखती थी। सुबह सुबह स्कूल जाने के लिए वो उन्हें उठाती थी। They were together all the time, ठीक है। वो कहते हैं मुझे स्कूल जाने के लिए दादी माँ उठाती थी, फिर मेरे को जो है, अ, नहलाती भी थी। और जब वो उन्हें नहला रही होती थी, रेडी कर रही होती थी दादी, तो वो क्या करती थी, वो हमेशा ना प्रेयर बोलती रहती थी, चैंटिंग करती रहती थी, हर समय भगवान का नाम लेती रहती थी और प्रेयर्स गाती रहती थी। तो वो कहते हैं वो जान पूछ कर गाती थी जिससे मैं भी सुन लूँ और मैं भी उसे लर्न कर लूँ। बट मैं सुनता था, मुझे उनकी आवाज़ पसंद थी, बट मुझे ना कभी लर्न करने का मन नहीं करा, मैंने कभी लर्न नहीं करी। बट दादी माँ हमेशा जो है प्रेयर्स गाती रहती थी सो that Khushwant Singh भी उसे लर्न कर ले, ठीक है। अब जो है वो क्या करती हैं, वो उनको रेडी करती है सुबह सुबह स्कूल के लिए। तो इवन वो उनका स्कूल का बैग भी रेडी करती है। देखो वो पुराने ज़माने की बात है, तो तब बच्चे ना स्लेट लेके जाते थे अपने स्कूल। तो वो कहते हैं मेरी स्लेट होती थी, उसके ऊपर रोज़ प्लास्टर करना होता था चौक से, तो वो भी दादी माँ करके रखती थी। मेरा इंक पॉट हो गया, एक रेड पेन चाहिए होता था मेरे को, वो सब बंडल में बांध के हम इकट्ठे स्कूल जाते थे। और जाते हुए खाना क्या खाते थे वो, सुबह सुबह नाश्ता क्या करते थे, वो कहते हैं हम स्टेल चपाती खाते थे। स्टेल चपाती क्या होती है, मतलब समझ लो एक दिन पहले वाली जो चपाती होती है थोड़ी स्टेल सी, वो उसके ऊपर चीनी लगा के और बटर लगा के वो हम खाते थे और दोनों स्कूल जाते थे। अब स्कूल में मैंने आपको बता दिया कि दादी माँ और जो ऑथर है दोनों स्कूल भी एक साथ जाया करते थे इकट्ठे। दादी माँ उनको छोड़ती थी स्कूल में, फिर वो अंदर टेंपल के अंदर चली जाती थी, मंदिर में चली जाती थी, स्क्रिप्चर्स पढ़ती थी। और सारे बच्चे जितने होते थे ना, उन्हें पंडित जी जो टेंपल का वरांडा था वहाँ पे बैठ के प्रेयर्स, अल्फ़ाबेट्स वगैरह सिखाते रहते थे। तो इतना ज़्यादा उनका करीब थे वो दोनों कि स्कूल भी इकट्ठे जाया करते थे। फिर जब स्कूल की छुट्टी थी तो एक साथ दोनों घर आते थे। अब खुशवंत सिंह बताते हैं गाँव में क्या होता था, जब हम स्कूल से वापस इकट्ठे आ रहे होते थे तो जो विलेज के स्ट्रीट डॉग्स होते हैं ना, वो हमारा पीछा करते रहते थे। तो हम घर से जो है रोटियाँ लेकर आते थे, हम उनको भी रोटी खिलाते थे, घर आते आते वो सब हमारे पीछे आते रहते थे। तो यहाँ पे हमें ये शो हो रहा है दैट दादी माँ एनिमल लवर थी, वो स्पेशली जो है चपाती पैक करके ले जाती थी अपने साथ सो that वो डॉग्स को फीड कर पाए, ठीक है। तो ऐसा था उनका विलेज में प्रॉपर, इस तरीके से वो रहा करते थे। अब क्या होता है, फाइनली जो है उनकी लाइफ में एक टर्नओवर आता है, turning point in their life. अब क्या होता है, ऑथर के पेरेंट्स वहाँ सिटी में सेटलमेंट हो जाती है उनकी, तो वो खुशवंत सिंह को और अपनी दादी उनकी जो है उनको वहाँ बुला लेते हैं। अब वहाँ आती है उनकी थोड़ी सी, मैंने जैसे आपको बताया था कि उनकी जो दूरियाँ है थोड़ी बढ़ने लग जाती है, क्योंकि वो शेयर तो कर रहे थे, एक ही रूम में तो रहते थे, बट दादी खुशवंत सिंह को स्कूल छोड़ने नहीं जाते थे, वो मोटर बस में जाते थे। अब दादी खुशवंत सिंह को हेल्प नहीं कर पाती थी पढ़ाई में। कभी-कभी वो घर आते थे तो उनको बताते थे आज मैंने स्कूल में ग्रेविटी के लॉ के बारे में पढ़ा है, आर्किमिडीज़ के प्रिंसिपल के बारे में पढ़ा है, ये वो मैंने पढ़ा है। तो दादी माँ खुश नहीं होती थी, और वो इसलिए खुश नहीं होती थी, वो कहती थी कि तुम्हारे को स्कूल में स्क्रिप्चर्स के बारे में, गॉड्स के बारे में नहीं पढ़ाया जा रहा है, तो उन्हें english एजुकेशन पसंद नहीं आती। बट ऐसा नहीं वो कुछ कहती हैं, वो चुप रहती हैं। फिर एक दिन क्या होता है, ऑथर बताते हैं मैंने दादी को बताया कि हमारे स्कूल में म्यूज़िक के लेसन स्टार्ट हो गए हैं, तो वो बहुत गुस्सा हो जाती है, because वो कहती है कि म्यूज़िक जो है वो बेगर्स एंड हेल्स के लिए है, उन्हें पसंद नहीं आती है ये चीज़ दादी माँ को उनकी कि स्कूल में म्यूज़िक सिखाया जा रहा है। वो कहते हैं उसके बाद से ज़्यादा मैंने अपने स्कूल के बारे में अपनी दादी को बताया नहीं, ना ही उन्होंने मुझसे पूछा।
अब दादी माँ घर पे तो बिल्कुल अकेली रहती थी सिटी वाले, तो वहाँ पे उन्होंने अपने एक पास टाइम करने के लिए क्या उनका एक तरीका था, और वो एक एनिमल लवर थी, तो वो हमेशा घर का जो वरांडा होता था सिटी वाले घर का, शहर वाले घर का, उसमें चिड़िया आती थी स्पेरो, तो उसको छोटी छोटी टुकड़े जो है वो रोटी के तोड़ तोड़ के उनको खिलाया करती थी दादी माँ, किसको, स्पेरोज को, ठीक है। Now they saw less of each other, अब वो एक दूसरे को थोड़ा कम देखते थे। फाइनली क्या होता है, ऑथर आ जाते हैं यूनिवर्सिटी के अंदर और उनका कॉमन लिंक ऑफ फ्रेंडशिप भी खत्म हो जाता है। कॉमन लिंक ऑफ फ्रेंडशिप अभी तक क्या था, उनका कमरा, ठीक है, दोनों सेम कमरे में थे, बात तो करते होंगे ना एटलीस्ट, ठीक है, कुछ ना कुछ तो बातें करते होंगे। वो कहते हैं जब मैं यूनिवर्सिटी में आया तो मुझे ज़रूरत थी स्पेस की, तो मेरे को एक अलग रूम मिला। और दादी को ऑब्वियसली बुरा लगा होगा, बट वो कहते हैं वो कुछ कहती नहीं है, she accepted it, उन्होंने इस चीज़ को भी एक्सेप्ट कर लिया। फिर मैं देखता था उनको, दादी माँ को अपने घर में हमेशा, जब मेरा और उनका रूम अलग हो गया तो वो चुपचाप वरांडे में बैठ के स्पिनिंग व्हील जो होता है, चरखा जो होता है, वो चलाती रहती थी। और दोपहर में जब जो है फ्री टाइम होता था तो वो स्पेरोज़ को जो है फीड करती थी, चिड़ियाओं को खाना खिलाती थी। और चिड़िया के खाना खिलाते हुए दादी बहुत खुश होती थी। कह रहे इतनी सारी चिड़िया हमारे वरांडे में आती थी, समझ लो बीस तीस चिड़िया आ जाती थी, कोई दादी के सर पे कभी बैठ जाती थी, कोई हाथ पे बैठ जाती थी, वो उन्हें ऐसा शू करके भगा देती थी नहीं थी, ऐसे प्यार से भगाया करती थी। तो वो उनका उनका टाइम पास पूरा होता था फिर चिड़ियाओं के साथ। अब फाइनल क्या होता है, जो मैंने आपको बताया था, नरेटर वेंट अब्रॉड। यूनिवर्सिटी तक तो वो पढ़ रहे थे, कमरा भी अलग हो गया था। अब नरेटर डिसाइड करते कि मैं जाऊंगा बाहर पढ़ने। वो कहते हैं इस समय भी मुझे बहुत डर लगा कि अगर मैं पाँच साल के लिए बाहर जाऊंगा तो पता नहीं मेरी दादी से दोबारा मिल पाऊंगा या नहीं। हम सब बड़े कंफ्यूज थे कि क्या होगा क्या नहीं होगा, बट वो कहते हैं मेरी दादी माँ बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं थी, she was sure. वो मुझे छोड़ने आती है रेलवे स्टेशन तक, जिस दिन मेरी स्टेशन मेरे को जाना होता है, एयरपोर्ट आगे जाना होगा, तो वो कहते हैं दादी माँ मुझे छोड़ने आती है, ठीक है। और उनको बिल्कुल भी वो इमोशनल नहीं थी, ऐसा नहीं थी कि वो मुझे बहुत परेशान होकर दिखा रही थी कि अब मैं उनसे दूर जा रहा हूँ, नहीं। वो कहते हैं वो बिल्कुल इमोशनली मुझे होकर नहीं दिखाती है। इनफैक्ट जाते जाते वापसी पे वो उन्हें एक हग करती हैं और उनके फोरहेड पे किस करती है, और उस समय भी वो रोज़री जो है साथ के साथ प्रेयर करी थी। वो कहते हैं तो ये जो कांटेक्ट था हमारे बीच में कि उन्होंने मेरे फोरहेड पे किस करा, उस समय भी वो जो है क्या कर रही थी, अपनी जो है भगवान का नाम ले रही थी, चैंटिंग कर रही थी। तो कह रहे वो मैंने एक अपने याद बना ली मैंने अपने दिमाग के अंदर, मुझे लगा शायद ये उनका और मेरा एक लास्ट कॉन्टैक्ट है, शायद कभी मैं वापस आऊँगा अब जब तो मेरे को दादी मिले ही ना। तो वो इस सोच से गए थे, ठीक है। बट वो कहते हैं दादी दादी माँ बिल्कुल भी मेरे को उन्होंने ऐसे नहीं दिखाया कि वो परेशान है या उन्होंने मुझे ऐसा शो कराओ कि मुझे नहीं जाना चाहिए, नहीं, वो बिल्कुल स्ट्रांग होकर वो मुझे वहाँ तक छोड़ने भी आई। अब पाँच साल बीत जाते हैं, यहाँ तक तो मैंने आपको चैप्टर बता ही दिया था, एंड ऑथर केम बैक, और दादी माँ अभी भी बिल्कुल सही सलामत होती हैं और रेलवे स्टेशन पे फिर से ऑथर को रिसीव करने भी जाती है। तो देख रहे हो आप दादी माँ कितना प्यार करती है खुशवंत सिंह से, दैट जब वो पाँच साल बाद वापस भी आते हैं तो भी वो उनको स्टेशन पे वेट कर रही होती है। और वो कहते हैं जैसे ही मैं स्टेशन से उतरा आया, मैंने दादी को देखा, अभी भी वो सेम टू सेम लग रही थी, एक दिन ज़्यादा बूढ़ी नहीं लग रही थी, बिल्कुल भी उनमें डिफरेंस नहीं आया था, सेम टू सेम लग रही थी। और अब भी उन्होंने उन्हें कुछ नहीं कहा, बस एक बार हक करा और फिर वो लोग घर आ गए। कहते हैं घर आके मैंने देखा फिर दादी स्पेरोज के साथ थी, वही उनका रूटीन तो अभी तक वैसे ही चल रहा था। फिर पता नहीं शाम को क्या होता है, दादी माँ में एक चेंज आ जाता है। शाम को दादी माँ क्या करती हैं, पूरे मोहल्ले की आंटियों को इकट्ठा कर लेती हैं इधर उधर नेबरहुड की, और ड्रम लेकर आ जाती हैं, एक ढोलक और ड्रम टाइप का, और वो बजाना शुरू कर देती हैं और गाने गाना शुरू कर देती है, गीत गाती हैं। वो कौन से गीत गाती हैं, जो कभी वॉरियर्स वगैरह जब जंग जीत के वापस आते थे तो वो जो वो वाले गीत होते हैं ना, वो कह रहे वो पूरी कॉलोनी की आंटियों के साथ मिल के उन्होंने बहुत इंजॉय करा, बहुत ज़्यादा वो ज़ोर ज़ोर की गाने गा रही थी और ड्रम बजा रही थी। कह रहे हम लोगों को टेंशन हो गई, हमने उन्हें कहा अरे नहीं नहीं आप थक जाओगे, ऐसा मत करो, बट उन्होंने बिल्कुल नहीं सुने हमारे, पूरे दिन इंजॉय करा। और अगले दिन सुबह सुबह फिर क्या हुआ, दादी माँ को फीवर हो गया, ठीक है। फिर उन्होंने डॉक्टर को बुलाया तो डॉक्टर ने कहा अरे कुछ नहीं, माइल्ड सा फीवर है, ठीक हो जाएगा। बट अब दादी क्या कहती हैं कि नहीं नहीं मैं अब मरने वाली हूँ, मेरा लास्ट डे है ये। तो वो उन्हें कहते हैं कि नहीं नहीं आपको तो बस बुखार हुआ है। तो दादी कहती है नहीं मेरा अब जो है ये लास्ट डे है, और इवन मेरे आखिरी दिन में कुछ देर पहले मैंने प्रेयर नहीं करी, क्योंकि उन्होंने कल शाम को जो है एंजॉय कर रही थी ना वो, तो उन्होंने चैंटिंग नहीं करी थी उस समय। तो वो कहते हैं नहीं तुम सब मुझे अकेला छोड़ दो। वो सिंपली अपने जो रूम था, अपना बेड था, उस पर लेट जाती हैं। उनके हाथ में अपनी रोजरी जो बीड्स थी, माला जो होती थी, वो अभी भी उनके हाथ में थी, और वो प्रेयर करना शुरू कर देती है। और वो कहते हैं कुछ ही मिनटों के अंदर जो माला है वो उनके हाथ से गिर जाती है, दैट मीन्स दादी माँ की डेथ हो जाती है। तो समझ जाओ कि उनको मतलब कि कहीं ना कहीं एहसास हो गया था that it's her last day, ठीक है। उस दिन दादी माँ की डेथ हो जाती, ठीक है।
ठीक है तो फिर आप
तो वो कहते हैं जैसी जो है उस दिन पे हम क्या करते हैं, फिर दादी माँ, दादी माँ जो है उनको रेड कलर के श्राउड से कवर कर दिया जाता है और वो उनको ग्राउंड पे जो है ले कर देते हैं एज पर द कस्टम्स, ठीक है। फिर वो कहते हैं उस दिन भी क्या होता है, जैसे कि जो है जब दादी माँ की बॉडी भी वहाँ होती है उनके घर में, तो बहुत सारी चिड़ियाँ आ जाती है, वही स्पैरोज़। और आज डिफरेंस क्या था स्पैरोज़ में कि रोज़ तो वो बहुत चीची करती थी, आज वो स्पैरोज़ कुछ भी नहीं बोलती हैं, बिल्कुल चुपचाप वहाँ पे बैठी रहती हैं। फिर जब वो दादी को जो है अंतिम संस्कार के लिए ले जाते हैं तो वो कहते हैं कि उस समय मेरी मम्मी क्या करती है कि स्पैरोज़ के लिए वो परेशान होती है, तो वो छोटे छोटे ब्रेड के टुकड़े वहाँ पे रख देती हैं स्पैरोज़ के लिए। और जब वो वापस आ जाते हैं दादी माँ का अंतिम संस्कार करके, वो अगले दिन देखते हैं सुबह कि एक भी स्पैरो ने उस ब्रेड को नहीं खाया था। और फिर स्वीपर जो होता है वो उसको ब्रेड्स को वहाँ से हटा देता है। तो दैट मीन्स उन्होंने ये लास्ट लाइन से हमें ये शो करा कि इवन जानवरों को भी इतनी ज़्यादा समझ होती है। उस दिन स्पैरोज़ ने भी जो है आप कहो कि वो भी बहुत दुखी थी कि दादी माँ अब नहीं रही हैं, उन्होंने ना ही ब्रेड खाई। और जब दादी माँ की डेथ हुई थी तो उस समय वो बिल्कुल चुप रहती हैं, चीची चीची वो भी नहीं करती हैं। तो विद दिस ये आपका चैप्टर पूरा एंड हो जाता है। This was all about the chapter. आखिरी दिन तक देखो आपने उन्होंने अपने पोते का वेट करा।
ठीक है तो इंजॉय।
दिस ये चैप्टर आपका कंप्लीट। आई होप बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको ये चैप्टर। अब अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चेक करने हैं या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चेक करने हैं, INSTAGRAM ID पे से जाके चेक कर सकते हो। और एक प्लेलिस्ट गिवन है बेस क्वेश्चंस की फर्स्ट पिंड कमेंट के अंदर, जो फर्स्ट कमेंट है इस वाले वीडियो का, उसमें देखना आप इसके क्वेश्चन आंसर्स गिवन है, उन्हें देख लेना, सारे क्वेश्चन आंसर्स क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। मैं चलती हूँ with this, bye bye, take care and best of luck. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जहां हम अपना नेक्स्ट चैप्टर ऐसे ही कवर कर लेंगे।